तो आप लोग को बता दूं कि फ़िलहाल तो हम लोग हैं नचोली ग्राउंड, ठीक है। ये देखिए साढ़े सात बज रहा है अभी और हम लोग एक Cycle Ride पे आए हैं। हमने साढ़े सात अभी एक टेस्टिंग हो जाएगी।
हाँ।
जयंतोदा अभी मेरे से काफ़ी दूर है, देखिए मैं जयंतोदा से काफ़ी दूर है ना, तो बहुत अच्छा लग रहा है। जयंतोदा और कुछ कहना चाहेंगे, साइकिलिंग क्यों ज़रूरी है? तो सबसे पहले जैसे जयंतोदा ने बताया, अगर आप वॉकिंग करते हैं तो आपके नीज़ पे काफ़ी स्ट्रेस पड़ता है, ठीक है ना। तो साइकिलिंग करिए, नीज़ पे उतना स्ट्रेस नहीं पड़ेगा। देखते होंगे कि जिम में जाके लोग साइकिलिंग करते हैं, लेकिन मैं वो प्रीफर नहीं करता हूँ। मैं प्रीफर, और जब अच्छा फील आएगा तो आपको अंदर से खुशी आएगी। जब अंदर से खुशी होगा तो हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जिससे कि आपका स्ट्रेस रिलीव होता है, आपका मेंटल हेल्थ बहुत अच्छा रहता है। तो इसलिए साइकिलिंग करना ज़रूरी है। गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diaafit VLOGS में। और एक नए ब्लॉग की शुरुआत हो गई है। मेरे साथ जयंतदा है। कैसे है जयंतदा?
बढ़िया है, गुड।
पसीने पसीने आ रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है?
पसीना थोड़ा मेहनत किया है।
अच्छा, तो आप लोग को बता दूं कि फ़िलहाल तो हम लोग हैं नचोली ग्राउंड, ठीक है।
<laughs>
ये देखिए nacholi cricket ground है और सूर्य देवता भी उठ गए हैं, चढ़ गए हैं। ये देखिए सूर्य देवता। साढ़े सात बज रहा है अभी और हम लोग एक Cycle Ride पे आए हैं। हमने साढ़े सात किलोमीटर साइकिलिंग करके यहाँ तक पहुँचे हैं। तो थक गए आप?
नहीं थके नहीं है, लेकिन हाँ ठंड बढ़ गई है जो हम लोगों ने एक्सपेक्ट नहीं किया था।
हाँ
अभी कल भी इतना ठंड नहीं था, तो आज ठंड अचानक से टेम्परेचर डाउन हुआ है, जिसकी वजह से फील हो रहा है कि और हमें प्रॉपरली और ड्रेस करना पड़ेगा।
हाँ हाँ। हम्म ड्रेस करना है। मेरे को काफ़ी ठंड लग रहा था। और आ, ये जो आप अभी आवाज़ सुन रहे हैं ना, ये नया वायरलेस माइक्रोफोन है, तो इसका भी एक टेस्टिंग हो जाएगी।
हाँ
जयंतोदा अभी मेरे से काफ़ी दूर है, देखिए मैं जयंतोदा से काफ़ी दूर आ गया हूँ। तो आप लोग कमेंट करके बताना जयंतोदा का आवाज़ अभी आ रहा है कि नहीं। जयंतोदा कुछ बोलिए।
हाँ, ये वैसे हम ये नाचोली ग्राउंड है, क्रिकेट ग्राउंड है, सारा चारों तरफ ओस फैला हुआ है घास के ऊपर, घास वेट है, तो इसलिए कोई एक्टिविटी भी, क्रिकेट एक्टिविटी नहीं दिखाई दे रही यहाँ पे। धीरे धीरे जैसे दिन चढ़ेगा और सूखेगा, हो सकता है यहाँ पे प्लेयर्स आएंगे खेलने, खेल वगैरह होगा, गेम होगा यहाँ पे।
तो आप लोग कमेंट करके बताना जयंतोदा का आवाज़ सुनाई दिया है कि नहीं। जयंतोदा काफ़ी दूर थे मेरे से, ठीक है, आप देख भी सकते हैं। तो ये एक माइक टेस्टिंग भी हो रहा है, साथ ही साथ एक ब्लॉग भी हो जाएगा। और ये इतना अच्छा देखिए आप सनराइज़ हो रहा है, बहुत ही खूबसूरत सनराइज़, मज़ा आ गया है। और क्रिकेट ग्राउंड है और कोई नहीं है अभी क्योंकि ओस बहुत पड़ा हुआ है, तो सर्दी का मौसम आ चुका है, है ना। तो बहुत अच्छा लग रहा है। जयंतदा और कुछ कहना चाहेंगे, साइकिलिंग क्यों ज़रूरी है?
नहीं, बस हम तो लोगों से ये रिक्वेस्ट करेंगे भाई कोई ना कोई एक्टिविटी करिए। आप साइकिल नहीं चला सकते हैं तो वॉक करिए, और अगर साइकिल चला सकते हैं तो चलाइए। उस पर आपके घुटनों में काफ़ी एक्सरसाइज होता है, पूरे घुटने मुड़ते हैं और घुटने भी ठीक रहेंगे आपके एज के साथ साथ।
जी।
मुझे, मैं भी साइकिलिंग कर रहा हूँ, मुझे भी डॉक्टर ने रिकमेंड किया कि आप वॉक की बजाय आप साइकिलिंग करिए, जो आपके घुटनों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा।
हम्म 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 ठीक है। तो साइकिलिंग बहुत ज़रूरी है। साइकिलिंग का <clears throat> मैं आपको और थोड़ा बहुत बेनिफिट बता देता हूँ, काफ़ी बेनिफिट है। तो सबसे पहले जैसे जयंतदा ने बताया, अगर आप वॉकिंग करते हैं तो आपके नीज़ पे काफ़ी स्ट्रेस पड़ता है, ठीक है ना। तो साइकिलिंग करिए, नीज़ पे उतना स्ट्रेस नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसके साथ साथ एक बहुत अच्छा स्ट्रेस बस्टर है, स्ट्रेस रिलीव होती है काफ़ी, आपका मेंटल हेल्थ बहुत अच्छा रहता है। इसके साथ आपका जो लोअर बॉडी है, जो थाई मसल है, जो कफ मसल है, उस का एक्सरसाइज हो जाता है। आप जाके देखते होंगे कि जिम में जाके लोग साइकिलिंग करते हैं, लेकिन मैं वो प्रीफर नहीं करता हूँ। मैं प्रीफर करता हूँ कि आप साइकिलिंग बाहर आके करें, क्योंकि उससे आपको एक इस तरह का जो नज़ारा आप देख रहे हैं, ठीक है ना, ये नज़ारा आपको देखने को मिलेगा जो आपको जिम में नहीं मिलेगा। तो इसलिए जिम से बाहर निकल के साइकिलिंग करना ज़रूरी है। बहुत अच्छा आपको फील आएगा और जब अच्छा फील आएगा तो आपको अंदर से खुशी आएगी। जब अंदर से खुशी होगा तो हैप्पी हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं, जिससे कि आपका स्ट्रेस रिलीव होता है, आपका मेंटल हेल्थ बहुत अच्छा रहता है। तो इसीलिए साइकिलिंग करना ज़रूरी है, ठीक है। और बाहर आइए, बाहर सांस, यहाँ पे बहुत ही अच्छा वातावरण है, सांस लेने में बड़ा अच्छा लगता है। हम एकदम डीप सिटी में रहते हैं तो वहाँ पे बहुत पॉल्यूशन है। आप यहाँ से साढ़े सात किलोमीटर हम दूर आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे प्रदूषण बहुत कम है, हालांकि है लेकिन बहुत कम है।
आपके आप लोगों के घर के आसपास अगर ऐसा सात आठ किलोमीटर के अंदर अगर ऐसा खुला वातावरण, खुला एरिया है, खेत वगैरह है, तो आप साइकिलिंग करते हुए वहाँ उधर जाइए।
जी जी जी।
शहर के अंदर साइकिलिंग मत करिए, तो इससे आपको ऑक्सीजन लेवल भी बॉडी में इंक्रीज होगा।
हाँ, जी जी जी, बिल्कुल सही कह रहे हैं। और साथ में ही यहाँ पे आप ट्रैक्टर का भी थोड़ा बहुत आवाज़ सुनाई दे सकते हैं, तो खेती बाड़ी भी होता है। यहाँ पे एक और फील्ड है, ये देखिए यहाँ पे एक और फील्ड है। दो क्रिकेट ग्राउंड है यहाँ पे, एक ये है और एक दूसरा ये। तो साथ ही साथ अगर आप दिन में कभी यहाँ पे आते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी लोग खेलते हुए नज़र आ जाएंगे। और रात के टाइम में भी मैच होता है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये जो आप देख रहे हैं ना ऊपर, हाँ लाइट वगैरह है, तो रात के मैचेस भी होते हैं यहाँ पे।
फ्लड फ्लड लाइट लगे हुए हैं,
साथ में खेती बाड़ी भी होता है।
<laughs>
तो ये पूरे खेतों के बीच में ये एक क्रिकेट ग्राउंड बना दिया है। हालांकि मुझे लगता है कि ये भी एक खेत ही रहा होगा, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसका भी थोड़ा सा मैं टेस्टिंग करूंगा। मैं जयंतदा से काफ़ी दूर जा रहा हूँ और जयंतदा कुछ ना कुछ बोलते रहेंगे और सुनेंगे कि उनका आवाज़ सुनाई देता है कि नहीं। जयंतदा आप कुछ बोलते रहिए।
बाकी बढ़िया है यहाँ पे, हम इसीलिए बाहर निकल के आते हैं। हम जहाँ रहते हैं वहाँ तो चारों तरफ मकान हैं, हाँ, सोसाइटीज़ हैं, फ्लैट्स हैं, तो हम थोड़ा बाहर इसलिए निकलते हैं सो that हमें, ताकि हमें यहाँ पे खुला वातावरण का फ़ायदा ले सकें। और शरीर के लिए जैसा कि आज जाते प्रदूषित वातावरण सब जगह आजकल अखबारों में, खबरों में सब जगह आ रहा वातावरण प्रदूषित है, प्रदूषित है। यहाँ पे भी प्रदूषण आया है, लेकिन जहाँ पे हम रहते हैं वहाँ से कम होगा डेफिनेटली।
तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि जयंतदा का आवाज़ सुनाई दिया कि नहीं दिया। हम काफ़ी दूर आ चुके हैं और वैसे बहुत नॉइज़ भी है, ट्रैक्टर चल रहा है थोड़ा बहुत दूर में जो है, गाड़ी वगैरह का भी, हॉर्न वगैरह का भी आवाज़ वगैरह सुनाई दे रहा है। तो आप लोग बताना कि आप लोग को नॉइज़ सुनाई दिया नहीं दिया, जयंतोदा का आवाज़ इतना दूर से पता चला नहीं चला, ठीक है। तो अभी मैं आप लोग को थोड़ा सा पिच रिपोर्ट दे देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे स्टम्प्स वगैरह ऑलरेडी रखा हुआ है और पूरा पानी लगा हुआ है, ओस लगा हुआ है, तो ये लग जाएगा। सरफेस जो है काफ़ी हार्ड है, काफ़ी हार्ड सरफेस है। हालांकि आप देख सकते हैं वहाँ पे घास वगैरह है, तो वहाँ पे जो है काफ़ी ओस है, लेकिन ये पिच जो है काफ़ी हार्ड लग रहा है मुझे। थोड़ा बहुत घास आप देख सकते हैं, पुराना घास, ठीक है। और बहुत ही अच्छा से इन्होंने मेंटेन करके रखा है, बहुत अच्छा पिच है। मुझे लगता है कि ये काफ़ी बॉलर्स को सपोर्ट करेगा, काफ़ी हार्ड पिच है और अच्छा सीम होगा यहाँ पे, अच्छा सीम से बॉलिंग कर सकते हैं और बैट्समैन के लिए थोड़ा सा डिफिकल्टी हो सकता है, ठीक है। तो अभी तक खेला नहीं है, लेकिन हाँ एक ज़माना था जब मैं रोज़ क्रिकेट खेलता था और मेरा बहुत अच्छा लगता था क्रिकेट करना। मैं एक ऑलराउंडर हूँ, शायद आप लोगों को पता नहीं है, बॉलिंग भी करता हूँ, बैटिंग भी करता हूँ। मिडिल ऑर्डर मिडिल ऑर्डर बैट्समैन था और एक सीमर था मैं, तो मैं सीम बॉलिंग करता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिए काफ़ी अच्छा पिच इन्होंने मेंटेन किया हुआ है। दो जगह है, कभी इधर कभी इधर, और दोनों को ही अच्छे से इन्होंने मेंटेन कर रखा है। तो कभी मौका मिलेगा तो फिर कभी क्रिकेट खेलेंगे कभी, ठीक है। बहुत अच्छा पिच है और अच्छा लगा यहाँ पे आके। और साढ़े सात किलोमीटर है अभी, तो यहाँ से अभी निकलने की तैयारी करते हैं, घर जाते हैं। और आप लोग बताना कि ये ब्लॉग कैसा लगा। और एक इस माइक का टेस्टिंग भी हो गया है, तो इस ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। इस ब्लॉग को ख़त्म करने के पहले थोड़ा बहुत आप लोग एक यहाँ का व्यू भी देख लीजिए। तो इस ब्लॉग में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस ब्लॉग को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।